और वो यही सुचते है कि उसने इस बंदे को कभी न कभी तो देखा है इधर हकाई टाकेमीची को पहचान जाता है और वो कहते है कि आईसी शिकल क्यों बना रहे हो भई महसूस ही नहीं होता कि मैंने बॉलिंग की है तो यहाँ टाकेमीची को फाइनली याद आ जाता है कि प्रेजन्ट में हकाई ब्लैक ड्रेगन का लीडर है तो फिर इस समय वो अभी टोमान का हिस्सा क्यों है टाकेमीची याद करता है कि काजुटोरे ने उसको बताया था कि हका काई इधर एक ही बार पे सारी ki सारी पेंस को गिरा देता है और स्ट्राइक मारता है और उसके बाद वो टाकेमीची और हिनाटा को स्माइल पास करता है जिसे वो अभी टाकेमीची और जाधा चटी जाता है और वो भी इधर अपने बोलिंग स्किल्स को दिखाने के लिए आगे आता है ये तुने हापे compete करना शुरू कर देते हैं और ये जोजवा इह दर हिनाटा के पास आके बैट जाती है ये तुने यहापे देख रहे होते हैं और हिनाटा यह यह कहते है कि हाकाई जो भी बाल्स फैक रहे हैं वो एक दोम इतनी तेजी से गिर रही हैं पूरी जी जान लगा के पंच मारता है और उसको 50 पॉइंट का एवरेज स्कोर मिलता है वही दूसरी और जब हकाई इधर पंच मारता है तो भई उसको फुल पॉइंट्स मिले होता है इसके बाद यह लोग यहां पर वैकमॉल गेम खेलते हैं जिसमें पर टाके मिची उसको म यहां जी जीड जाता है जिसके बाद हकाई कहते है चलो फिर अब चलो पिंग पॉंग खेलते हैं तो युजवा कहते है कि अच्छा ठीक है फिर आगर तुम दोनों भाई हो तो इससे सबसे मैं तुम दोनों की बड़ी बहन बन चुकी हूँ जाओ मिल ले स्नैक्स लेके आओ तो टाकिमी जी हाप पर सप्राइज जाता है ये जानके कि हाकाई और यूजवा दोनों भाई बहन है यूजवा कहती है कि वैसे तुमें देखके ऐसे लगता नहीं है कि तुम टोमान के कोई कैप्टन हो तुम देखने में काफ़ी कमजोर लगते हो हकाई में तुम से जादा टैलेंट है और वो तुम से जादा काबिल भी है वो चाहे तो तुम से आगे निगल सकता है लेकिन उसे रैंक से कोई फरक नहीं पड़ता हिनाटा कहती हाँ ये तो ऐसे है हकाई दिखने में काफी टफ लगता है तो यहाँ पिये सुनके हकाई फ्रीज हो जाता है और यूजा कहती है कि ओहो इसका कुछ नहीं हो सकता हकाई कहता है कि कैप्टन वैप्टन बनने में काफी रेस्ट्रिक्शन्स लग जाती है और मैं आजाद रहना पसंद करता हूँ तो हिनाटा कहती है कि वैसे ये भी काफी कमाल की बात है तो हकाई यहाँ फिर से फ्रीज हो जाता है तो यूजा बताती है कि हकाई काफी अजीव इंसान है मेरा अलावा कोई भी लड़की उससे बात करती है तो वो जम सा जाता है तो ठाकमीची यहाँ पर इनका यह ड्रामा देख रहा होता है और वो यही सोचता है कि क्या सच में हकाई शीव ब्लैक ड्रागन से है यहाँ पर वो हकाई से पूछता है क्या तुम्हारी मिट्सोया से बनती है तो हकाई कहता है कि इतनी तमीज से क्यों बात कर रहे हो तो हम दोनों एक ही एज के है यह सुनके बाई टाकमीची शौक हो जाता है और यूजवा बताती है कि टाकशी हकाई के बड़े भाई की तरह है तो टाकमीची कहता है रहे हाँ मिट्सोया का पूरा नाम मिट्सोया टाकशी है हकाई बताता है कि टाकशी नहीं उसको सिखाया कि एक hoodlum को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए इसलिए वो सच में मेरे बड़े भाई की तरह है यूजवाँ बताती है कि हकाई टाकशी से सच में काफ़े जादा प्यार करता है और वो यहाँ पर हकाई का फोन इन दोनों को दिखाती है अगर कहती है, देखो, लोक स् Kurine पर उसने मिट्सय की फोटो लगा रखी है, और देखो, मैंने किसकी फोटो लगा रखी है, यहाँभे, उसने प्ने फोन में अपने भाई की फोटो लगा रखी होतीह है, हímयाँपे, ऊसे यह जानकival कному दोस्ती हो रही है लेकिंगे वो यही सोचता है कि आगे चलके मिच्सोया गायब हो जाता है तो क्या इसके पीछे हाकाई का ही हाथ है क्या उसी ने फ्यूचर में मिच्सोया को गायब किया था जब टाकेमीची हाकाई से प्रेजेंट में मिला था हमारा भाई वापस आ चुका है हकाई इदर टाके मीची से कहता है कि हे टाके मीची मज़ों माफ करना लेकि तुम्हें यह से निकलना होगा इदर हाजी में होता है और वो हकाई को देखता है और कहता है कि क्या बात है छोटा भाई भी इदर आ चुका है टाके मीची यहाँ पर यही सुचते है कि यह लोग है कौन लेकिन जब वो इदर हाजीमे को देखते है तो उसे समझ आ जाता है कि यह तो प्रेजेंट में ब्लैक ड्रैगन्स का मेंबर हुआ करता था इसका मतलब यह है कि वाइकर गैंग से इनका सामना हो रहा है वो और कोई निबल की ब्लैक ड्रैगन्स हैं इन मेंसे टाके मीची को पैचान जाता है और इनको पता चल जाता है कि टाके मीची टोमान का कैप्टन है इससे हाजीमे काफी साथ घुसा हो जाता है वो कहते है कि टोमान हमारी इलाके में क्या कर रहा है थाकिमीची मैं है यहां जा सिछी को पीटें और इदर यूजवा और यह लड़कीों पे बेशंगी करते हैं इदर हाकाई आगे हाता है और इनको रुखने के लिए कहता है वो कहता है कि टाकेमीची मेरा दोस्त है, इसको कोई हाथ नहीं लगाएगा, तो हाजी में कहता है कि जो भी हो, लेकिन इसको फिर भी एक सबक तो सिखाना होगा, और वैसे भी ये गैंग, तुम्हारा हुकम नहीं मानेगी, हाकाई कहता है कि मैं फिर से तुम्हें साधान कर र उसके वज़े से वो इन सब चीज़ों में फस गया और वो बताता है कि ब्लैक ड्रेगन का बॉस और कोई नी बलकीन का बड़ा भाई टाईजू शीबा है इदर हकाई पूछता है कि टाईजू किदर है तो हाजी में बताता है कि वो एक कन्वेनिस टोर पे गया है बस आते ही होंगे तो हकाई कहता है कि ओ गौड बतानी इसको यहां आने की क्या ज़रूत थी वैसे तो कोई घर आता नहीं है आज क्यों आगया बतानी यहां पर यह सुनके सीशू को काफे गुस्सा आता है और वो इदर एक ब्लेड हकाई के गले पे रख देता है और कहता है कि अपनी जबान सम्हार के बात करो हमारे बास के बारे में फाल तो बकवास करने की ज़रूत नहीं है नहीं तो मैं तुम्हें जान से मार डालूँगा यहां पर यूजवा आती है भाई और सीशू को लात मार के भाई दूर उड़ा देती है और वो कहती है कि मेरे छोटे भाई से दूर रहो समझें इदर हाजी में सीशू चैसे कहता है कि चलो भेश शान्त हो जाओ तो यहां पर टाकेमिची इदर से भागने का डिसाइड करता है और वो हिनाटा को लेकर यहां से भाग रहा होता है तब ही यहां पर भाई साइड से टाईजू भागता हो आता है और टाकेमिची के उपर अटैक कर देता है अपने close line move से और उसको नीचे गिरा देता है यहाँ पर भाई टाके मीची बहुत बुरी तरह से खासने लग जाता है और टाई जो कहते है कि क्या बात है तुम तो मेरे बिना ही काफी मज़े कर रहे हो क्यों है ना तो यहाँ पर टाके मीची को भाई उठाता है और पंच मारना शुरू कर देता है और वो कहता है कि यह चुचंदर है कौन तो हाजी में कहता है कि क्या बात है बस आपने बिना जाने उसको मारना शुरू कर दिया वो टॉमान का एक कैप्टन है तो टाई जो कहते है कि क्या सच में मजाख कर रहे हो गया तो हाजी में कहते है कि बॉस सच में और हाँ ये हकाई का दोस्त भी है तो टाई जो कहते है ओ भाई साब क्या ही करू मैं तो यहाँ पर टाकी मीची के उपर किक मारता है और वो हकाई के पास आता है और हो कहते है कि वैसे मैं तुम्हें हमेशा कहता है रहता हो कि Black Dragons को जॉइन कर लो लेकिन तुम मेरी बात नहीं मानते है और आज तुम्हें एक पहार वाले को हमारे घर में लेके आ गए तो चलो फिर हाकाई अपने दोस्त को पीटना शुरू करो और तब तक पीटो जब तक चुट जाते है वो यही सोचता है कि अब वो करे क्या तो यार यह कोई स्पॉलर नहीं है लेकिन मैं इसको रैप अप कर दूँ अगर इस एपिसोड को तो जैसा कि एपिसोड के बीचे मैं बताया गया था कि हाकाई ने पिछले लीडर को मार के Black Dragon के उपड़ कर लिया था त इसका मतलब यह है कि वह आगे चलके अपने ही भाई को मार डालेगा ऐसा कुछ होगा मेरे ख्याल से तो मेरे ख्याल से क्या मतलब यह तो नॉर्मल सी चीज़ है इसी एपिसोड में थोड़ा सोच होगे तो खुदी बता चल जाएगी चीज तो यह कोई स्पॉलर नहीं है ठ तब तक आप वेट कर सकते हो तब तक हम मॉब साइकल आने की कोशिश करेंगे ठीक है एनेक्स प्लेइन पे और जादक बात कर रहे हैं नेक्स प्लेइन की तो यह नेक्स प्लेइन के उपर अभी हम यह ब्लीज शुरू करने की कोशिश करेंगे या फिर लोकिसम देखते हैं काफी लोगों के कमेंट सारे है लोकीजम के लिए तो आप में को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो नहीं तो मैं कम्यूटी टैब में एक पोल कर लूँगा पूछने के लिए आप लोगों से की कौन सी आना में करनी है इसके साथ ठीक है मिलता हुआ अगली वीडियो में तब तक कर सकते हैं मेरे पेच के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी मिलता हुआ अगले वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई